Hello friends, welcome back to my channel Satabdi's green life. आज मैं आपके साथ पॉइंसेटिया केयर के पार्ट 2 के बारे में शेयर करूंगी। इस ये जो वीडियो है इसमें मैं शेयर करूंगी कैसे आप, आप अपने पॉइंसेटिया को केयर करोगे पूरे साल, जैसे कि जनवरी से दिसंबर तक। ये, ये जो केयर है, ये केयर आप पूरे फॉलो करोगे तो आपके जो प्लांट्स है आप जिस साल में लाओगे ये इसके बाद नेक्स्ट ईयर फिर से आपके साथ ये ब्लूम करेगा और प्लांट्स बहुत सुंदर लगेगा। तो जो मेरे फ्रेंड्स एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं प्लांट्स को लेके, उनके लिए शायद ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि मैं ये जो मेरा पॉइंसेटिया है ये लास्ट ईयर का है। तो मैं ये जो पूरे साल में लास्ट ईयर से ये दिसंबर तक मैंने ऐसे केयर किया तो देखा है मैंने, मैं देखिए ना, आप भी देखिए इसमें अच्छे से कलरिंग हो रहे हैं लीव्स। और एक के जो मेरे ये पॉइंसेटिया है आप लास्ट वीडियो में देखे होंगे, ये, ये पॉइंसेटिया बहुत हेल्दी था, लेकिन बीच में इस, इसके ऊपर गमला गिर के इसका दो ब्रांच देखिए टूट गया है, इसलिए ये प्लांट बहुत थिन हो गया। तो यही है कारण इस प्लांट के हालत, इसलिए ये ख़राब है। तो मैं अब बोलती हूँ इस प्लांट्स के केयर के बारे में, आप लास्ट तक देखिए, शायद ये, ये जो वीडियो है आपको बहुत ही हेल्प करेगा। तो चलिए शुरू करती हूँ। तो पहले जनवरी से इसको मार्च तक आप इसका वाटरिंग का ध्यान रखना, सिर्फ ऊपर जो सरफेस एरिया है ये ड्राई हो जाए इसके बाद ही इसमें आप वाटरिंग करना। और मिस्टिंग आप ना भूलें, क्योंकि मिस्टिंग बहुत ही ज़रूरी होते हैं पॉइंसेटिया के लिए। आप हफ्ते में एक बार इस, इसके पत्तियों में मिस्टिंग कर देना। बस जनवरी से मार्च तक आप वाटरिंग का ध्यान रखना, इतना सही है जनवरी से मार्च तक। इसके बाद अप्रैल, अप्रैल में, अप्रैल फर्स्ट अप्रैल से आप इसका जो वाटरिंग है थोड़ी सी कम कर देना, क्योंकि जनवरी और जनवरी से मार्च तक आप हफ्ते में दो बार वाटरिंग कर, करो। तो जो अप्रैल होते हैं, अप्रैल में आप हफ्ते में एक बार वाटरिंग करना। बस अप्रैल में आप एक बार वाटरिंग करना, सरफेस एरिया को थोड़ी सी और ड्राई होने देना, बस इतना सही है। जनवरी टू मार्च वाटरिंग हफ्ते में दो बार करो और अप्रैल में आप बस एक बार करो, इस हिसाब से आप वाटरिंग करना। अब बोलती हूँ इसका मई के केयर के बारे में। मई के केयर में मिड मई जो होती है इस टाइम में आप अपने पॉइंसेटिया का रिपोर्टिंग कर देना, क्योंकि ये टाइम परफेक्ट टाइम है रिपोर्टिंग करने के लिए और प्रोपगेशन करने के लिए।
आप रिपोर्टिंग करने जब करोगे इसके लिए ड्रेनेज वाली जो सॉइल है वो सॉइल में आप बनाना। मैंने जो फर्स्ट वीडियो है उस वीडियो में मैंने बताई हूँ पॉइंसेटिया को कौन सी सॉइल, कैसी सॉइल मिक्स इसको चाहिए, तो आप वो जो सॉइल मिक्स है वो आप फॉलो कर सकते हो। अब इसको आप रिपोर्टिंग करके आप अपने जो विंडो है विंडो के सामने इसको प्लेस करना और इसमें जो पार्शियल जो सुबह की जो एक घंटे की सनलाइट है ये सनलाइट आप इसको लगा देना। और इसको रिपोर्टिंग करने के बाद आप वाटरिंग का ध्यान रखना। आप ज़्यादा ड्राई करोगे तो उस टाइम में इसका जो रूट है रूट अच्छे से डेवलप नहीं होगा, इसलिए उस टाइम में आप वाटरिंग का और फर्टिलाइज़र का ध्यान बहुत अच्छे से रखना। एवरी 2 वीक इसमें आप फर्टिलाइज़र देना, क्योंकि इस टाइम में इसका ग्रोइंग पीरियड होते हैं, बहुत अच्छे से ये बढ़ते हैं, इसलिए आप इस टाइम में बहुत अच्छे से इसको फर्टिलाइज़र देना। अब बोलती हूँ जून के केयर के बारे में। अब आप अपने पॉइंसेटिया को इंडोर से आउटडोर रखोगे। आप जब भी आउटडोर रखोगे, जो तेज़ धूप है उस धूप को आप इससे इसमें लगाना मत लगाना, इसको आप पार्शियल जो शेडेड लोकेशन है उस लोकेशन में इसको आप प्लेस करना और कॉन्टिन्यूअसली इसमें जो वाटरिंग और फर्टिलाइज़र इसका ध्यान रखना। एवरी जो 2 वीक्स के बाद बाद इसमें आप फर्टिलाइज़र देना। बस इतना सा ही है जून का केयर। बट इसको ज़्यादा ड्राई नहीं होने देना जून में। जून में बहुत गर्मी होते हैं, इसलिए उस टाइम में बहुत अच्छे से इसमें आप वाटरिंग करना और मिस्टिंग तो आप करोगे ही। जुलाई, जुलाई का टाइम है पिंचिंग का टाइम। जुलाई के टाइम में बहुत अच्छे से जब आप पिंचिंग करोगे ना, बहुत सारे इसका स्टेम डेवलप होगा। देखिए मेरा जो ये प्लांट है ना, ये लास्ट ईयर का जो विंटर का प्लांट है, इसमें मैंने एक जो इसमें स्टेम था, इसका देखिए बहुत सारे स्टेम आए हैं क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से इसका पिंचिंग किया हो। तो आप इसका पिंचिंग आप जुलाई से स्टार्ट कर देना। अगस्त में भी आप इसका जो पिंचिंग है बहुत अच्छे से करना। न्यू जो स्टेम आएगा उसको भी आप पिंचिंग कर देना। 3-4 लीव्स छोड़ के आप अच्छे से इसको पिंचिंग कर देना। मिड अगस्त में आप अपने पॉइंसेटिया को फिर से इन इनसाइड लाओगे, इंडोर लाओगे और प्लेस करोगे फिर से विंडो के सामने। बट विंडो के सामने जब भी आप प्लेस करोगे, सुबह की जो दो, एक दो घंटे की जो धूप होते हैं वो धूप इसमें अच्छे से लगा देना। इस बात का आप ध्यान रखना और कॉन्टिन्यूसली वाटरिंग और फर्टिलाइजिंग की ध्यान रखना। अब बोलती हूँ सितंबर के टाइम के बाद।
टेम्परेचर सेम ही रखना और सितंबर में वाटरिंग और फर्टिलाइजिंग सेम। जैसे आप अगस्त में फर्टिलाइजिंग जैसे करोगे और वाटरिंग जैसे करोगे, सितंबर में भी सेम आप इसमें वाटरिंग और फर्टिलाइजिंग करना। अब आते हैं अक्टूबर का टाइम, जो now comes the really hard part, क्योंकि इस टाइम का जो केयर है, ये केयर आप अच्छे से रखोगे तो इसका जो ग्रोथ है बहुत अच्छे से बढ़ेगा और टाइम के हिसाब से ये अपना रंग चेंज करेगा। आप इसको जो अक्टूबर के फर्स्ट वीक है, इस प्लांट को टोटली आप इसको जो डार्क एरिया प्लेस होते हैं उस प्लेस में आप रखोगे 5 पीएम टू 8 एएम का इस टाइम का जो डार्क एरिया होते हैं उस एरिया में इसको आप प्लेस करना, क्योंकि 5 पीएम टू 8 एएम का जो डार्क एरिया का टाइम होते हैं उस उस टाइम में जब आप इसको प्लेस करोगे इसका जो ब्लूमिंग है बहुत अच्छे से दिसंबर के मिड में आएगा। नहीं तो 5 पीएम टू 8 एएम का जो टाइम होते हैं उस टाइम में थोड़ी सी भी आप लाइट लगा दोगे तो क्या होगा, इसका जो ब्लूमिंग का जो टाइम होते हैं ये लेट हो जाएगा, आपका टाइम के हिसाब से इसका ब्लूमिंग नहीं होगा। और सुबह का जो धूप होते हैं वो वाली धूप इसमें लगाना वो बहुत ही ज़रूरी होते हैं, क्योंकि उस जो डार्क एरिया में जब आप इसको प्लेस करोगे सुबह की जो स्ट्रेंथ होते हैं उसको ये, ये प्लांट को लेना होगा। इसलिए आप सुबह की जो तेज़ धूप होते हैं उस धूप को आप थोड़ी सी लगा देना, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखना। और वाटरिंग और फर्टिलाइजिंग सेम ही है, इस बात का भी आप ध्यान रखना। अब बोलती हूँ नवंबर की केयर के बारे में। जो केयर आपने जो अक्टूबर में किया है उस केयर भी आप नवंबर के लास्ट वीक तक करोगे और लास्ट वीक में आप देखोगे इसका जो न्यू न्यू बर्ड्स आना शुरू हो जाएगा। बहुत अच्छे से आप देखोगे इसका बार्स ऊपर से बहुत सुंदर से इसका बार शुरू हो जाएगा। और जो लीव्स है ना, लीव्स भी जिस कलर में भी आप आपके पास पॉइंसेटिया है वो पॉइंसेटिया आराम से धीरे से इसका कलर चेंजिंग होना शुरू हो जाएगा। और इस टाइम में आप प्रूनिंग मत करना, पिंचिंग मत करना, पिंचिंग स्टॉप हो जाएगा इस टाइम में। इस टाइम में ब्लूमिंग का टाइम शुरू हो जाते हैं, इसलिए इस टाइम में एकदम ही आप प्रूनिंग मत करना। और इसको आप जो डार्क एरिया में प्लेस किए थे ना, वो डार्क एरिया से अब टाइम है इसको कम्प्लीटली जो लाइट एरिया है, जो सेमी शेडलेट एरिया है, उस एरिया में इसको प्लेस करना। आप इसको फुल्ली इस टाइम में नवंबर मा नवंबर माह में इसको विंडो के सामने प्लेस कर देना। बस इतना सा ही नवंबर का केयर है। अब देखना दिसंबर का जो मिड दिसंबर होते हैं, मिड दिसंबर में आपका जो प्लांट है वो आराम से सुंदर से लास्ट आपने जैसा विंटर में लाए थे ना, वो वाली जो रूप है उस रूप में ही फिर से आ जाएगा। आप पूरे साल इसको ऐसे केयर करोगे ना, देखना बहुत अच्छे से इसका जो ब्लूमिंग, इसका जो हेल्थ बहुत अच्छे से डेवलप होगा, आपको देख के भी बहुत अच्छा लगेगा। आप पूरे साल मंथ वाइज इसको जो केयर किया है इसका रिज़ल्ट क्योंकि मिलेगा, क्योंकि आप देखो कि जो प्रोसीड्यूर आप अच्छे से फॉलो करोगे तो जो मिड दिसंबर है, मिड दिसंबर में आपके जो बर्ड है ना ब्लूम होना शुरू हो जाएगा, कलर होना शुरू हो जाएगा लीफ। तो आप समझो कि उस टाइम में इस जो एक्सपेरिमेंट है इसका आनंद क्या होते हैं। आप दिसंबर में फर्टिलाइज़र मत देना, क्योंकि जब ब्लूमिंग शुरू हो जाते हैं दिसंबर मंथ में, उस टाइम में फर्टिलाइज़र बंद होना चाहिए, नहीं तो इसका जो ब्लूमिंग जो होते हैं, इसका जो लीव्स होते हैं ये फिर से ख़राब हो जाते हैं, इसलिए उस टाइम में आप फर्टिलाइज़र मत देना, ठीक है। तो आप ट्राई करके देख सकते हो, मैंने जो केयर बताई हो जनवरी से दिसंबर तक, देखना आपका जो पॉइंसेटिया है ये फिर से ब्लूम होगा, फिर से ये कलरिंग होगा। आपका जो क्रिसमस डे है बहुत अच्छे से इसको इसको लेके डेकोरेट कर पाओगे, बहुत खुशी मिलेगा। क्योंकि हम खरीद के तो बहुत सारे प्लांट ले आते हैं, लेकिन खुद से जो प्रोपोगेशन होते हैं, खुद से जो एक्सपेरिमेंट होते हैं, जब हम करते हैं इसका रिज़ल्ट अच्छा मिलते हैं तो बहुत खुशी मिलते हैं। तो ये वीडियो, ये केयर आपको कैसा लगा बताना, और अच्छा लगे तो लाइक, comment और सब्सक्राइब कर देना। Thank you, bye, take care, happy gardening.